बिहार के सियासת में इननों खलवली मची हुई पक्ष और विपक्ष के बीच जारी तनाव के बीच ही अब बिहार में एक दिन के बंद का एलान कर दिया गया है जी हां और यह ऐलान किया है नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने तेजस्वी आदव ने 26 मार्च को बिहार बंद का एलान कर दिया है उन्होंने ये एलान बिहार विधानसबा में हुई घटना से नारास होने के बाद किया है आपको बता दें कि बिहार विधानसबा में हाल ही में जो घटना हुई थी जिसमें विपक्ष के विधायकों को बुरी तरह से पीटा गया था उससे नाराज होकर तेजस्वी आदव ने ये फैसला लिया है तेजस्वी आदव ने विपक्ष की सभी पार्टियों के साथ मिलकर बिहार बंद का एलान किया है विधायकों को बुरी तरह से पीटे जाने वाली इस घटना पर तीजस्वी आदव ने कहा है कि जिस तरह से बिहार विधान सभा में विपक्ष के विधायकों को पीटा गया है वो मैं भूलने वाला नहीं हूँ इसलिए 26 मार्च को हम सभी मिलकर मजबूती से इस मुद्धे को सड़क पर उठाएंगे इसके साथ ही बिरोजगारी किसान समेद अन्य मुद्धों पर भी आवास बुलन की जाएगी इसलिए 26 मार्च को पर भी आवास बुलन की जाएगी